Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai educational. Rai educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, बाल विकास की सीरीज़ में हमने सीडीपी सेक्शन में कई इंपॉर्टेंट बाल विकास की सिद्धांतों को पूरा कंप्लीट कर लिया है। उसमें ये नेक्स्ट वीडियो है हमारा, सिद्धांत हमारे विकास के हो चुके हैं। हमने ZPD का भी सिद्धांत पढ़ लिया है। तो उसमें आगे बढ़ते हुए हमने बोला था कि अब इसके बाद हम लोग बाल विकास की अवस्थाओं को पूरा अच्छे से क्लियर कर लेंगे, क्योंकि जो बेस बनाना था अवस्थाओं के लिए हमने पूरा बेस बना दिया, पूरा सिद्धांत पढ़ लिया है। अब हम लोग प्रत्येक, देखिए मेन हमने पहले बता दिया कि तीन अवस्थाएँ हैं आपकी, तीनों को फोकस करना है। तो प्रत्येक अवस्था की विशेषताएँ और मनोवैज्ञानिक के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मनोवैज्ञानिक के कथन है जो मैक्सिमम बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन्हीं को मैंने अपने नोट से सम्मिलित किया है इस वीडियो में। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए, तो पढ़िएगा पूरी लास्ट तक वीडियो को और मैक्सिमम से मैक्सिमम जितने आपके व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप जहाँ भी आप हो सके वहाँ पे शेयर ज़रूर करिएगा। तो कितना आसान है और 100% आपको समझ में आएगा अगर इस प्रकार से सीडीपी को अगर आप पढ़ते हैं तो पूरी तरह समझ में आएगा, क्योंकि किताबों की अगर भाषा आप पढ़ेंगे, किताबों के दिए हुए इंस्ट्रक्शन के साथ, क्योंकि उसमें जो चैप्टर्स हैं कोई आगे है कोई पीछे है, तो आपको बेस बनाने में नहीं आसानी होगी। इसी वजह से अगर आप हमसे जुड़ते हैं तो पूरा बेस और पूरा फैक्चुअल और सीडीपी सेक्शन में इतने प्रश्न हम लोग करेंगे कि आपका पूरा का पूरा बेसिक फैक्ट्स पूरे क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो एक जनरल सी बात है कि हम लोग अवस्थाओं की बात करते हैं और बाल विकास, देखिए हम लोग जो शिक्षण कार्य करते हैं उसमें हमारा तीन ही फोकस रहता है, यहाँ तक हम लोग फोकस करते हैं, ठीक है। क्योंकि हम लोगों को जो बच्चे मिलते हैं प्राथमिक विद्यालय में या जूनियर में, वो मैक्सिमम इसी लेवल तक के बाल बच्चे मिलते हैं। इसके आगे का तो नहीं मिलते हैं, क्योंकि कक्षा एक से आठ तक कहाँ तक जाएंगे, इससे ज़्यादा बच्चे तो इतनी ही तक जाएंगे, दो ही तीन अवस्था तक। तो इस वजह से जो बाल बाल विकास हमारा है, हमारा जो बच्चे का विकास है वो तीन तक सीमित हम लोग पढ़ते हैं। लेकिन मानव जीवन है वो यहाँ से बढ़ते हुए आगे बढ़ते हुए इतनी परिस्थितियों को गुजरते हुए यही परिस्थितियाँ वो देखता है। बच्चा रहता है, फिर थोड़ा सा शिशु रहता है, शिशु से आपका बालक होता है, बालक से आपका आपका शैशवावस्था में प्रवक्त करता है, फिर उसके बाद आपका किशोर होता है, फिर वयस्क होता है, फिर प्रौढ़ होता है, फिर आपका उसका प्रौढ़ के बाद वाली जो वृद्धावस्था आ जाती है। तो ये तो आप सभी को पता होगा I hope. तो चलिए आगे चलते हैं। तो जैसा मैंने बोला था कि हम लोगों को तीन मुख्य आपकी अवस्थाओं के बारे में पढ़ना है। तो बाल विकास की अवस्थाएँ, बाल विकास की मुख्यतः तीन अवस्थाएँ होती हैं, तो अपने नोट्स आप निकाल के नोट डाउन करते चलिएगा। शैशवावस्था जीरो से पाँच वर्ष, बाल्यावस्था छः से बारह वर्ष और किशोरावस्था बारह से अट्ठारह वर्ष। तो इन्हीं को हमको पढ़ना है और इतने ही अगर आप शिक्षक बनते हैं, शिक्षण का कार्य करते हैं, तो आपको इतने ही उम्र के बच्चे मिलेंगे जिसको आप बेहतरीन तरीके से शिक्षण का कार्य कर सकते हैं। तो जो भी मित्र अप, अपने से नोट्स बना रहे हैं अपने परीक्षाओं के लिए, उनको तहे दिल से धन्यवाद। कई बहनें, कई मित्र मुझे कमेंट भी करते हैं वीडियोस में कि सर आपकी वजह से मैं नोट्स बना रही हूँ और मुझे बहुत ही क्लियरली सारी चीज़ें समझ में आ रही है, आ रहा है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों की मोटिवेशन की वजह से मैं लगातार उस अवस्था में नहीं पाता हूँ, इतना थका रहता हूँ अपने दिन भर के शेड्यूल में, फिर भी आप लोगों के लिए टाइम निकालता हूँ क्योंकि आप हमसे जुड़े हैं और आप लोगों के लिए कार्य करना और जैसा मैंने अपना एम बनाया है कि युवा वर्ग की सेवा करनी है, तो ऐसे ही मैं सेवा करता रहूँगा। अपने मोटिवेशन आप बनाए रखिएगा मेरे लिए। तो चलिए आगे देखते हैं। तीन अवस्थाएँ हो चुकी हैं आपके बाल विकास की, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और उनके सापेक्ष आपके उनके वर्ष हैं। तो नोट डाउन कर लीजिएगा। आगे चलते हैं। अब एक एक अवस्थाओं के बारे में परिभाषा पढ़ेंगे और परिभाषा कैसे पढ़ेंगे, आपके जो महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक है जो इनसे उस अवस्था से जुड़े हैं उनके बारे में बातचीत करेंगे। तो शैशवावस्था उम्र सीमा जीरो से पाँच वर्ष, इसमें जो सबसे प्रमुख मनोवैज्ञानिक आते हैं आपके फ्रायड महोदय आते हैं। और इतने छोटे छोटे मैंने इनके आपके डेफिनेशंस लिए हैं जो एग्ज़ाम में कई बार पूछे गए हैं, तो आपको याद करने में भी आसानी होगी। तो परिभाषा में फ्रायड महोदय ने बोला है बाल्यावस्था में कि बालक को जो कुछ भी बनना होता है वो प्रारंभ के पाँच वर्ष में बन जाता है। तो ये आपकी, माफ़ करिए, शैशवावस्था में तो आपके फ्रायड साहब ने बोला है कि बालक को जो कुछ भी बनना होता है वो प्रारंभ के पाँच वर्ष में बन जाते थे। बहुत महत्वपूर्ण डेफिनेशन है, आप ज़रूर यहाँ नोट डाउन करिएगा। और इतना अच्छे से मैंने यहाँ पे किया हुआ है कि आपकी अवस्था है, उसका उम्र सीमा और परिभाषाओं के अंतर्गत जो जो महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक हैं उनकी परिभाषाएं मैंने यहाँ पे इंगित की हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपके मनोवैज्ञानिक हैं वाटसन साहब। उनका कथन है कि शैशवावस्था में सीखने की जो सीमा होती है और जो तीव्रता होती है किसी अन्य अवस्था की अपेक्षा या तुलना में बहुत अधिक होती है। तो मतलब इस जो सीखने की गति होती है और उसकी जो लिमिटेशन होती है वो बहुत ज़्यादा अधिक होती है अन्य अपेक्षाओं की। तो अवस्था की अपनी सीमा और उसी की तुलना में बहुत अधिक होती है। और तीसरे आपके मनोवैज्ञानिक हैं वैलेंटाइन साहब। इनका कथन है कि शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल या अनोखा काल कहा जाता है। तो जब भी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अभी अधिकतर प्रश्न पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि किस मनोवैज्ञानिक ने शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल संज्ञा दी है या अनोखा काल की संज्ञा दी है। तो किसने दी है आपके वैलेंटाइन मनोवैज्ञानिक ने, वैलेंटाइन महोदय ने। अब जो शैशवावस्था है हमने यहाँ पे परिभाषा उसकी जान ली।
अब परिभाषा के बाद किस अवस्था में क्या-क्या विशेषताएँ होती हैं उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो अब शैशवावस्था में क्या-क्या विशेषताएँ होती हैं, ये प्रमुख विशेषताएं हैं शैशवावस्था की, हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। पहली जो विशेषता होती है, बालक का निर्माण काल कहा जाता है शैशवावस्था को। तो जैसे हमने बोला कि सब जो सीखने की उम्र सीमा होती है वो शैशवावस्था में सीखने की जो गति होती है, जो तीव्रता होती है, सबसे तीव्र होती है पूरे आयु वर्गों के अपेक्षा। तो बालक का निर्माण काल कहा जाता है। दूसरा, अधिगम का अनोखा काल कहा जाता है, यानी सीखने की जो इसमें तीव्रता होती है बहुत तेज होती है, इसलिए इसको अधिगम, अधिगम का मतलब होता है सीखना, तो सीखने का आपका अनोखा काल कहा गया है शैशवावस्था को। तीसरा है आपका भावी जीवन की आधारशिला भी इसकी कहते हैं, क्योंकि अब सीखना सबसे बालक का निर्माण काल है, तो भावी जीवन की इसकी आधारशिला भी शैशवावस्था की विशेषता होती है। इसके नेक्स्ट विशेषता है शिक्षण की दृष्टि से सर्वोत्तम अवस्था इसको मानते हैं, किसको, शैशवावस्था को। नेक्स्ट है आपका मानसिक शारीरिक विकास की भी तीव्रता होती है, यानी मानसिक विकास, बुद्धि का विकास जिसमें आता है, और शारीरिक विकास की तीव्रता सबसे तीव्र होती है। पूरे जीवन को अगर कंपेयर करें जीवन की अवस्थाओं को, तो शैशवावस्था में जो तीव्रता होती है आपके शारीरिक विकास की और मानसिक विकास की, वो सबसे तीव्र होती है। नेक्स्ट है संवेगों का प्रदर्शन, यानी इसी अवस्था में संयोग जो संवेग होते हैं उसका प्रदर्शन दिखता है, जैसे रोना, चिल्लाना, हंसना, जो भी है, इसी में संवेगों का हमको प्रदर्शन देखने को मिलता है। नेक्स्ट विशेषता है अनुकरण एवं दोहराने की प्रवृत्ति। इसी में आपका जो बच्चा होता है दो से सात वर्ष का, वो अनुकरण यानी देख के सीखना उसके अंतर्गत होता है, यानी घर परिवार में अगर वो रहता है बालक, तो जो घर परिवार के सदस्य जो कार्य करते हैं उनको देख देख के ही सीखता है, जिसको अनुकरण बोलते हैं हम लोग। और दोहराने यानी कभी-कभी जो आप लोग बोलेंगे तो वो रिपीट करता है उसी चीज़ को, तो वो दोहराने की प्रवृत्ति भी इसी आयु वर्ग के अंतर्गत हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट फैक्ट है काम प्रवृत्ति की प्रबलता, उसमें हम लोग देखते हैं। और नेक्स्ट है विपरीत लिंगी लगाव, यानी कि विपरीत लिंगी लगाव यानी कि ब्रैकेट में यहाँ पे लिखा हुआ मैंने, जो लड़का होता है या जो बालक होता है उसका लगाव अगर आप देखेंगे अपने परिवार में ही आप देखेंगे, आस पड़ोस में देखेंगे, तो जो लड़का होता है उसको अपनी माँ के पास ज़्यादा पाएंगे और जो लड़की होती है वो अपने पिता के पास ज़्यादा देखने को मिलती है। तो ये विपरीत लिंगी लगाव बचपन में बच्चों में शैशवावस्था में दो से सात वर्ष में ज़्यादा देखने को मिलता है, ये आप देखते होंगे। और नेक्स्ट फैक्ट है आपका नैतिकता सामाजिकता का अभाव यहाँ पे रहता है। तो यहाँ पे कोई नैतिक, यहाँ पे कोई मोरालिटी नहीं डिफाइन करती है शैशवावस्था में आपके शिशुओं को दो से सात वर्ष के अंतर्गत।
और सामाजिकता का यहाँ पे अभाव रहता है, मतलब समाज में रहेंगे आप, बैठे रहेंगे, कुछ भी आके कुछ भी बोल देंगे, मम्मी या पापा की शिकायत है, कुछ भी किसी से भी, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कौन बैठा है कौन नहीं बैठा है। तो यहाँ पे नैतिकता और सामाजिकता का अभाव आपको भी देखने को मिलता होगा। आपके परिवार में छोटे बालक होंगे जिनकी उम्र सीमा दो से सात वर्ष होती होगी, तो वो आपको ऐसा अनुभव होता होगा। और ये सब फैक्ट्स देख के आपको स्माइल भी आती होगी वो सब सारे फैक्ट्स को सुनकर। दूसरा है इसके बाद अंतर्मुखी व्यक्तित्व, ये इंपॉर्टेंट है आपका। तो ये सारे फैक्ट्स आप नोट डाउन करते चलिएगा अपने नोट्स में, जो आपको बेटर नोट्स बनाने की प्रक्रिया में एक कदम आगे आपको रखेगा। तो अंतर्मुखी व्यक्तित्व यानी कि जो बालक होता है या दो से सात वर्ष का जो भी शिशु होता है, वो अपना जो कह सकते हैं कि कोई चीज़ों को बताना है उसको, तो वो अंतर्मुखी व्यक्तित्व यानी बाहर बहुत ज़्यादा प्रदर्शन नहीं करेगा किसी चीज़ का, तो उसका जो व्यक्तित्व होता है यहीं पे अंतर्मुखी। तो यहाँ पे पूछा जाता है दोबारा में कि शैशवावस्था में या जीरो से पाँच वर्ष के बालक में हम हमारा जो व्यक्तित्व रहता है वो उसका निर्धारण कैसे होता है, अंतर्मुखी होता है, बहिर्मुखी होता है या उभयमुखी होता है। तो क्या रहता है, अंतर्मुखी व्यक्तित्व उसका रहता है। नेक्स्ट फैक्ट है स्वार्थी एवं आत्मप्रेमी स्वभाव। ये तो आपको पता होगा। एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे छोटा बच्चा रहता है, उसके पास चॉकलेट है या टॉफ़ीज़ हैं या बिस्किट्स हैं, कुकीज़ हैं, तो अगर आप उससे मांगेंगे तो वो क्या जवाब देगा ये आप सभी को पता है, बिल्कुल नहीं देगा वो। और तो इसका मतलब है कि वो स्वार्थी होता है और अपने से ही प्रेम करने वाला होता है, यानी उसको थोड़ी सी चोट लग जाए या गिर जाए तो बहुत ज़्यादा प्रदर्शन करता है कि मुझे चोट लग गई है और इसने मुझे मारा है। ज़मीन पे ही गिर जाए तो ज़मीन ने मारा था, ज़मीन को हम लोग पैर से ठोकते हैं, यहाँ से मारते हैं, तो उतने पे वो खुश हो जाता है। तो यहाँ पे स्वार्थी और आत्मप्रेमी स्वभाव, तो इससे आपको पता चलता होगा। तो ये कुछ विशेषताएं थी आपकी शैशवावस्था यानी जीरो से पाँच वर्ष की। अब चलते हैं नेक्स्ट अवस्था की तरफ। तो यहाँ पे हम लोग बाल्यावस्था की तरफ आ गए हैं, अपने नेक्स्ट अवस्था की तरफ, जो इसका उम्र सीमा है पाँच से बारह वर्ष। और इसमें पहले हम लोग जानेंगे परिभाषा के रूप में। तो कई प्रमुख जो इम्पोर्टेंट परिभाषाएं हैं जो आपके एग्जाम में मैक्सिमम पर पूछी जाती हैं, उन्हीं को हमने समाहित किया है ताकि आपके ज़्यादा चांसेस रहें। अगर ये परिभाषाएं हैं तो कम से कम इन मनोवैज्ञानिकों के नाम आप सुझा सकें। तो पहले हैं कोल और ब्रूस साहब। इनका कथन है आपके बाल्यावस्था को लेकर, जो उम्र सीमा पाँच से बारह वर्ष की बालकों में होती है। तो कोलो और ब्रूस साहब का कथन है कि इसे अनोखा काल की संज्ञा दी है। तो जब भी पूछा जाए कि किस मनोवैज्ञानिक ने बाल्यावस्था को, किशोरावस्था को अगर बात की जाए तो अनोखा काल की अवस्था किसने दी है, तो आपके वैलेंटाइन महोदय ने दी है। ठीक है, सीखने का आदर्श काल या अनोखा काल। लेकिन अगर बाल्यावस्था की बात की जाए तो इसे अनोखा काल की संज्ञा कोल और ब्रूस साहब ने दी है। तो दो लोगों ने मिलकर ये साहसी कदम उठाए, ऐसे भी ट्रिक याद कर सकते हैं कि पहले वाले में जब बच्चा जीरो से पाँच वर्ष का था तो वैलेंटाइन साहब ने बोल दिया कि अनोखा काल की संज्ञा दे दी। लेकिन जब आप बाल्यावस्था में आएँगे, ये ट्रिक मैं बता रहा हूँ याद करने की, जब बाल्यावस्था में आए तो बच्चा बड़ा हो गया, तो दो लोगों ने हिम्मत जुटाई और दो लोगों ने मिलकर बोला कि अनोखा काल की संज्ञा इसको दी, तो कोल और ब्रूस साहब ने मिलकर दी। तो ये ट्रिक थी आपके लिए समझने के लिए या याद करने के लिए। तो इसे अनोखा काल की संज्ञा देते हुए कहा है कि वास्तव में माता पिता को बाल विकास की इस अवस्था को समझना कठिन है, यानी कि इस अवस्था को और कट समझना, माता पिता को इस अवस्था, बालक की इस अवस्था को समझना बहुत कठिन है। क्यों कठिन है कि इसमें जो भी उसके दमन हो जाता है, संवेगों का प्रदर्शन नहीं कर पाता है, अपनी अपने बातों को नहीं समझा पाता है, कई डिफरेंट डिफरेंट उसकी परेशानियाँ होती हैं बालक की। इसी वजह से कोल और ब्रूस साहब ने इसको अनोखा काल की संज्ञा दी है। और आगे है कप्पू स्वामी मनोवैज्ञानिक हैं, उन्होंने बोला है कि बालावस्था में बालक में अनेक अनोखे परिवर्तन होते हैं। तो इन्होंने बोला है कि अनोखे परिवर्तन होते हैं बाल्यावस्था में, कप्पू स्वामी जी ने। और रॉस महोदय जो इम्पोर्टेंट है यहाँ ये, इन्होंने बोला है कि शारीरिक एवं मानसिक स्थिरता बाल्यावस्था की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है, यानी कि इसमें कोई ग्रोथ नहीं होता है। यहीं पे आके आपका ग्रोथ, चाहे आप शारीरिक ले लें चाहे मानसिक ले लें, जैसा आप शैशवावस्था में जीरो से पाँच वर्ष के बीच में देख रहे थे, ग्रोथ सबसे सबसे तीव्र ग्रोथ होता है जीरो से पाँच वर्ष के बीच में। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे बाल्यावस्था में तो ये ग्रोथ बहुत ही स्थिर हो जाता है, ना के बराबर हमको ग्रोथ देखने को मिलता है। तो ये आपके रॉस महोदय का कथन है। अब चलिए विशेषताओं के बारे में बातचीत करते हैं कि बाल्यावस्था की कौन-कौन सी महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। तो विशेषताओं की अगर बात करें तो सबसे पहली अवस्था, अगर आपके घर में बालक हैं, इस उम्र सीमा में हैं, तो आप उनको अपने दिमाग में फिट कर लीजिए, फिर इन विशेषताओं को पढ़ेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा। तो संग्रह करने की प्रवृत्ति सबसे पहले आ जाती है। संग्रह करने की प्रवृत्ति से क्या तात्पर्य है हमारा? हमारा तात्पर्य ये है कि वो कुछ भी टूटे फूटे सामानों को अपने एक बॉक्स बना लेंगे, उसमें चौक के छोटे छोटे टुकड़े रख लेंगे, रंगीन चौक के छोटे छोटे टुकड़े रख लेंगे, और छोटी सी पेंसिल रख लेंगे, रबड़ रख लेंगे या कटर रख लेंगे, फिर वो ढेर सारे कलेक्शन करते हैं डिफरेंट, या स्टोन्स के कलेक्शन करने लगते हैं, पत्तियों के, मतलब अपने हिसाब से वो उनके अंदर संग्रह की प्रवृत्ति ईजाद होने लगती है। ठीक है, नेक्स्ट है जिज्ञासा की प्रबलता होती है, मतलब वो जिज्ञासु प्रवृत्ति के होने लगते हैं, उन्हें मतलब हर बात में उनको प्रश्न चाहिए, प्रश्नात्मक उनके सारी चीज़ें रहती है। ऐसा क्यों होता है, जहाज हवा में उड़ रही है कैसे उड़ती है, और इतनी बड़ी है तो उड़ती है कैसे, हवा कैसे चल रही है, क्यों चलती है, तो इनके अंदर प्रश्न चिन्ह बहुत ज़्यादा रहते हैं इस अवस्था में, और आप जवाब दे देते थे थक जाते होंगे, ऐसा है इनके ये बाल्यावस्था में। तीसरा है इसमें फैक्ट वास्तविक जगत से संबंध होता है इनका, यानी अब ये बहुत ज़्यादा ख्याली पुलाव नहीं उड़ाने वाले, क्योंकि जब यहाँ पे जिज्ञासा आ गई तो वास्तविकता से सीधी सी परिचय वो होना चाहेंगे, तो वास्तविक जगत से इनका संबंध होता है। सारी चीज़ों को अपने जो सामने पर्टिकुलर चीज़ देखते हैं उसी में सारी चीज़ें सर्च करने लगते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है शारीरिक व मानसिक स्थिरता। जैसे मैंने आपका रॉस महोदय का कथन बताया कि बाल्यावस्था की इस अवस्था में शारीरिक और मानसिक स्थिरता सबसे बड़ा यहाँ पे विशेषता होती है बाल्यावस्था की, तो शारीरिक और मानसिक स्थिरता यहाँ पे पाई जाती है। नेक्स्ट है सामूहिक खेलों में रुचि। तो सामूहिक खेलों में आपकी इनकी रुचि हो जाती है, मतलब समाज से अब जुड़ने लगते हैं और समाज में इनके मित्र बढ़ने लगते हैं, उनसे मित्रता करते हैं और वहाँ पे खेल जो भी गुड्डे गुड़िया वाला, सिपाही बनने वाला, पोस्टमैन बनने वाला जो भी बनते हैं, तो वो सामाजिक खेल यहाँ पे दिखने लगते हैं। नेक्स्ट है संवेगों का प्रदर्शन एवं दमन। यहाँ पे संवेग जो है उनके, उनका कोई कोई बच्चा प्रदर्शित करता है बहुत गुस्सा से, चिल्ला के, क्रोध करके, हंस के। कोई कोई बच्चे बहुत ही सॉफ्ट माइंड के होते हैं, वो ज़्यादा प्रदर्शित नहीं कर पाते हैं। तो दोनों चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट है निरुद्देश भ्रमण की प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा होती है ये। छः से बारह वर्ष के जो बालक होते हैं उनमें निरुद्देश यानी कोई उद्देश्य नहीं है, बस पूछा जाएगा क्यों घूम रहे हो तो उनके पास कोई जवाब नहीं रहेगा, वो घूमते रहेंगे। उनको उसी में आनंद आता है कि अपना जो भी उनके अंदर ख्याली पुलाव जो भी होते हों या रियलिटी को जो भी चीज़ें विजुलाइज करना चाहते हो, तो यहाँ पे आपको देखने को बस एक ही मिलेगा कि निरुद्देश, कोई उद्देश्य नहीं, बस घूमते रहेंगे, इधर उधर घूमेंगे टहलेंगे। तो निरुद्देश भ्रमण की प्रवृत्ति उनमें देखने को मिलती है इस अवस्था के बालकों में। नेक्स्ट है बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास। तो यहीं से बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास होने लगता है बालकों में। तो याद रखिएगा कि बाल्यावस्था यानी छः से बारह वर्ष की उम्र सीमा में ही बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास होता है। जीरो से पाँच वर्ष की शैशवावस्था जो उम्र सीमा है उसमें आपकी कौन सी मुखी है, अंतर्मुखी व्यक्तित्व है, ठीक है। नेक्स्ट है रचनात्मक कार्यों में आनंद आने लगता है, मतलब क्रिएटिविटी जो कार्य हैं, क्रिएशन करने वाले कार्य हैं, जोड़ना किसी चीज़ को, ईंटों को या मिट्टी को जोड़ जोड़ के घर बनाना, बालू के ढेरों को इकट्ठा करना, ये सारी चीज़ें उनके अंदर क्रिएटिव नेचर उनका होने लगता है, रचनात्मक कार्यों में उनको आनंद आने लगता है। और लास्ट फैक्ट है सामाजिक एवं नैतिक गुणों का विकास। इसके पहले वाले में अगर जीरो से पाँच वर्ष को आप कंपेयर करें तो वहाँ पे आपको न सामाजिक मिलेंगे न नैतिकता मिलेगी, लेकिन इस उम्र सीमा में छः से बारह वर्ष आने पे बालक के अंदर सामाजिक और नैतिक गुण का विकास होने लगता है। उनको समझ में आने लगता है कि समाज में क्या बोलना है, मम्मी पापा की शिकायत नहीं करनी है, लोगों के सामने सारी अच्छी अच्छी बातें करनी है, तो उनके अंदर ये सारी नैतिकता आने लगती है, बड़ों की रिस्पेक्ट करनी है, तो ये सारी चीज़ें आने लगती हैं। तो ये आपके लिए फैक्ट था। अब चलें अपने आखिरी विकास के बाल्यावस्था में के बाद आपके किशोर अवस्था की तरफ, जिसकी उम्र सीमा बारह से अट्ठारह वर्ष है।
माफ़ करिएगा, इसको थोड़ा सा ब्लर्ड आया है, लेकिन मैं पढ़ के आपको समझाने की कोशिश करूँगा, आप ध्यानपूर्वक समझने की कोशिश करिएगा और नोट डाउन करते चलिएगा। तो किशोरावस्था जो आपके बाल विकास की तीसरी और प्रमुख अवस्था है, ये इसकी उम्र सीमा 12 से 18 वर्ष होती है और इसकी परिभाषाएँ दो बहुत इंपॉर्टेंट परिभाषाएँ हैं जिनको हमको फोकस करना है, जिसमें सबसे प्रमुख परिभाषा आपकी स्टेनले हॉल साहब की है। स्टेनले हॉल एक मनोवैज्ञानिक, मात्र मनोवैज्ञानिक है जिन्होंने किशोरावस्था पे सबसे ज़्यादा मैक्सिमम रिसर्च किया। अगर आप किशोरावस्था पढ़ेंगे तो स्टेनले हॉल को ज़रूर आप पढ़ेंगे। तो स्टेनले हॉल साहब का कथन है कि संघर्ष, तूफान, तनाव, विरोध की अवस्था इन्होंने कहा है किसको, किशोरावस्था को। तो ये कह सकता हूँ कि most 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 important question है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। कोई भी आप अगर टीचिंग एग्जाम, चाहे आप रीट देते हो, डी ट्रिपल एस बी देते हो, CTET देंगे, यूपी टेट देंगे, सुपर टेट देंगे, कोई भी टेट देंगे, किसी भी स्टेट का टेट देंगे, अगर किशोर अवस्था का प्रश्न बनता है तो स्टेनले हॉल बहुत प्रमुखता से पूछे जाते हैं। और ये मैक्सिमम पूछा गया है कि किस मनोवैज्ञानिक ने संघर्ष, तनाव, तूफान की अवस्था कहा है किशोरावस्था को, तो स्टेनले हॉल साहब ने कहा है। ठीक है, नेक्स्ट है आपके मनोवैज्ञानिक हैं जर्शील्ड महोदय। उनका कथन है किशोरावस्था के बारे में कि किशोरावस्था वह समय है जिसमें विचारशील मानव बाल्यावस्था से परिपक्वता की ओर संक्रमण करता है। यानी कि जो किशोरावस्था है वो ब्रिज का काम करती है, किसमें, किसके किसके बीच में, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, बाल्यावस्था और आपके परिपक्व मानव की ओर के बीच का ये ब्रिज का काम करता है कौन, आपका किशोरावस्था। तो ये जर्शील्ड महोदय का कहना है कि किशोरावस्था वह समय है जिसमें विचारशील मानव बाल्यावस्था से परिपक्वता की ओर संक्रमण करता है, यानी आगे बढ़ता है। अब किशोरावस्था के हमने परिभाषाएं समझ ली मनोवैज्ञानिकों के तर्कों के आधार पर। अब इसकी हम लोग विशेषताएं समझते हैं, परिभाषाएं हो गई हमारी। तो इसकी विशेषताएं हैं, जैसे हमने बाकी की दो की पढ़ी, इसकी भी हम करते हैं, तो आपको समझने की कोशिश करिएगा। जीवन का सबसे कठिन काल माना जाता है, क्यों? क्योंकि यहीं पे अपने भावी जीवन की आधारशिला यहीं पे रखी जाती है कि आगे हमको क्या करना है। तो सबसे कठिन चुनाव करना पड़ता है कि भविष्य में हमको क्या बनना है। यही सारी टेंशन्स कह सकता हूँ, सारी विचारें यहीं पे बनती हैं, तो इसलिए सबसे कठिन काल कहा जा सकता है। नेक्स्ट फैक्ट है, अनेक शारीरिक परिवर्तन यहीं पे होते हैं, यहीं पे मैच्योरिटी की तरफ बढ़ते हैं। अनेक शारीरिक जो परिवर्तन आते हैं, आपके हॉर्मोन्स का सिक्रीशन यहीं पे स्टार्ट हो जाता है, तो बहुत ढेर सारे शारीरिक और मानसिक बदलाव भी यहाँ पे आप परिवर्तन देखने को मिलते हैं किशोरावस्था में। नेक्स्ट है, कल्पनाओं व दिवा स्वप्नों की बहुलता या अधिकता होती है। यानी अब यहाँ पे ख्याली पुलाव कह सकते हैं या स्वप्न, बहुत हायर हायर थिंकिंग आने लगती है, बहुत बड़े बड़े सपने हमारे क्रिएट होने लगते हैं इसी अवस्था में। तो कल्पनाएँ काफ़ी ज़्यादा होती हैं और दिन दिवा सपने यानी दिन में आँखों, खुली आँखों से सपने देखना, तो इसमें बहुलता यानी बहुत ज़्यादा ये पाई जाती है।
नेक्स्ट है घनिष्ठ और व्यक्तिगत मित्र, यानी पर्सनल फ्रेंड्स बनने लगते हैं और बहुत ही बॉन्ड उनका होता है, बहुत स्ट्रांग होता है, बहुत ही घनिष्ठ मित्र होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट मित्र यहाँ पे इस अवस्था में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है स्वतंत्रता और विद्रोह की भावना यहीं पे आपको देखने को मिलती है, यानी कि बच्चा जो चाहेगा वो बोलेगा कि मैं अब सेल्फ इंडिपेंडेंट होना चाहता हूँ, सेल्फ मतलब किसी पर डिपेंडेंट नहीं, मैं स्वतंत्र होकर सारे कार्य करता हूँ। मतलब लड़का अपने आप को बहुत ज़्यादा ओवर डेवलप्ड मानेगा इस अवस्था के में। अगर आप देखते होंगे तो वो स्वतंत्र होना चाहेगा और कोई अगर उसको रोकेगा तो वहाँ पे विद्रोह की भावना उत्पन्न करेगा, वहाँ पे लड़ाई झगड़े या आपस में कहा सुनी भी होने लगती है। तो ये मतलब स्वतंत्रता और विद्रोह की भावना यहाँ पे प्रदर्शित होती है किशोरावस्था के बालकों में। दूसरा है नेक्स्ट है इसमें समायोजन समाज सेवा की भावना यहाँ पे दिखती है, यानी कि अब बच्चा को जो परिस्थिति दी जाती है उसमें वो समायोजित होने की कोशिश करता है और सफल भी रहता है उसमें, और समाज सेवा की भावना भी उसमें उत्पन्न होती है, यानी समाज में गरीब वर्ग को सहायता प्रदान करना, समाज में जो भी लोग हैं उनके प्रति दया भाव रखना, तो यहीं पे आपकी ये सारी चीज़ें स्टार्ट होती हैं। नेक्स्ट है ईश्वर और धर्म में आस्था उस पर बढ़ने लगती है, यानी अब वो भगवान को मानने लगता है और धर्म के प्रति उसका आदर भाव ये बढ़ने लगता है। नेक्स्ट है सजने संवरने की प्रबल इच्छा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहीं से अपने आप को पर्सनालिटी का ग्रोथ यहीं पे दिखता है, यहीं पे वो अपने आप को समाज में अपने हिसाब से, अपने व्यक्तित्व के हिसाब से अपने नाम को बनाने के लिए ये सजने और संवरने का उसके अंदर जो भी चीज़ें होती हैं वो बनती हैं, अपने आप को कंफर्टेबल दिखाना चाहता है समाज में, तो यहीं से सारी ये चीज़ें स्टार्ट होती हैं। नेक्स्ट है स्थिरता और समायोजन का अभाव, यानी वो स्थिर नहीं रहेगा, वहाँ पे अस्थिरता उसमें दिखेगी और वो कभी इधर जाता रहेगा, कभी इस फील्ड में जाने की कोशिश करेगा, कभी इस फील्ड में, और समायोजन का भी अभाव यहाँ पे देखने को मिलता है जब अस्थिर बालक रहता है। हमने यहाँ पढ़ा कि समायोजन और समाज सेवा की भावना रहती है, लेकिन अस्थिरता जब रहती है उसमें तो उसमें समायोजन का अभाव भी हमको दिखता है। और नेक्स्ट है आपका फैक्ट है अपराधी प्रवृत्ति का विकास भी यहीं से होता है। जो बालक गलत रास्तों पे चला जाता है या अपराधी प्रवृत्ति है, गलत कार्य करने लगता है या कहीं मार पिट, पिटाई करने लगता है, दोस्तों से लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं उसके, तो अपराधी प्रवृत्ति के जो विकास होते हैं वो यहीं पे किशोरावस्था में ही देखने को मिलते हैं। तो कई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे, हमने तीनों अवस्थाओं को कवर करने की कोशिश की है और ये हमारे चैनल का बैनर है। तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्या करना है, लाइक करना है और अपने मृत्यु जितने भी आपके फ्रेंड हों, मृत आपके मित्रगण हों, उन तक आप शेयर ज़रूर करिएगा। और ये रेड वाला तो आपको पता ही है, मैं जल्दी बोलता नहीं हूँ, तो आपको ये कर लेना है। बाकी डिस्क्रिप्शन में हमारे नए चैनल की लिंक है, आप उसको भी जाके सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि पढ़ाई के अलावा एंटरटेनमेंट भी अगर आपको चाहिए तो वहाँ पे आपको मिलती रहेगी एंटरटेनमेंट भी।
तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए stay tune on Rai educational, stay blessed and stay motivated. अपने नोट्स आप खुद बनाइएगा, सबसे बेटर होंगे, और मैक्सिमम शेयर करते रहिए वीडियोस को, स्माइल करते रहिए, हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you so much.